हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है एक नए वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम देखने वाले किसी भी मकान के अंदर gate light और Bell point की जो पाइपिंग है वो किस प्रकार से किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास में मकान है जिसका अभी रिनोवेशन का काम चल रहा है। तो यहाँ पर देखिए साइड में दो कॉलम बनाए गए हैं और दोनों कॉलम के अंदर देखिए हमने पाइप ऐड किए हुए हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए एक कॉलम के ऊपर देखिए एक बॉक्स बनाया हुआ है, तो यहाँ पर एक बेल का point लगने वाला है। और देखिए दूसरी दीवार के ऊपर देखिए एक अंदर की तरफ से पाइप आया हुआ है और एक पाइप नीचे ड्रॉप किया हुआ है। तो यहाँ अर्थिंग के लिए अर्थिंग होने वाला है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद में देखिए यहाँ जो कॉलम के ऊपर देखिए एक निशान बनाया हुआ है दो मॉडल बॉक्स के लिए, तो ये बेल के लिए point यहाँ पर हम लगाने वाले हैं। इसके बाद में देखिए यहाँ देखिए कॉलम के अंदर पाइप को ऐड किया हुआ है। जब कॉलम की ढलाई हो रही थी तब ही हमने इसके अंदर जो पाइप है वो ऐड कर लिया था, ठीक है ना। तो ये पाइप देखिए फर्श से होता हुआ जा रहा है हमारा बारह मॉडल बॉक्स के अंदर, और उसी बॉक्स से होता हुआ देखिए एक दूसरा पाइप आ रहा है दूसरे कॉलम के अंदर। तो इस पाइप को भी हमने कॉलम के अंदर ऐड किया हुआ है। जब कॉलम की ढलाई होती है तब आपने इस प्रकार से पाइप को ऐड नहीं किया है तो आप कॉलम के ऊपर जीरी बनाकर भी इस प्रकार से पाइप लगा सकते हैं। फिर दोस्तों वहाँ पर देखेंगे तो देखिए वहाँ पर बारह मॉडल का बॉक्स लगाया गया है। तो बारह मॉडल बॉक्स से देखिए ऊपर की साइड में जो फैन बॉक्स के अंदर सप्लाई को मिलाया हुआ है। इसके बाद में देखिए वहाँ पर देखिए बारह मॉडल के पास में ही पहले जो पुराना बेल स्विच था वो वहाँ पर लगा हुआ है। तो उस स्विच को अब हम इस पाइप के थ्रू देखिए बारह मॉडल बॉक्स के अंदर लेने वाले हैं। बॉक्स देखिए यहाँ पर हम कॉलम के ऊपर जो gate light का point है यहाँ पर लेकर फिर देखिए इस प्रकार से यहाँ जीरी बनाकर यहाँ पर हम बॉक्स लगाने वाले हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो gate light के अंदर होता हुआ हमारा Bell point यहाँ पर आने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर बॉक्स देखिए हम कॉलम के अंदर लगाने वाले हैं। आप चाहे तो ईंट की दीवार के ऊपर भी बॉक्स लगा सकते हैं। यहाँ पर हम जो एक्स्ट्रा कॉलम है उसके ऊपर लगा रहे हैं, मेन कॉलम के ऊपर हम जो point है वो नहीं लगा रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए तो ये बारह मॉडल का बॉक्स है। तो इस बॉक्स के अंदर देखिए यहाँ पर एक घंटी का पहले जो बोर्ड है वो यहाँ लगा हुआ था और देखिए पीछे की साइड से होल कर कर यहाँ पर एक point बनाया हुआ था। तो अभी हम इस point को बारह मॉडल बॉक्स के अंदर लेकर फिर हम बाहर की साइड में इसका Bell point लगाने वाले हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए होल बनाया हुआ है। तो हम पीछे की साइड में चलते हैं तो देखते हैं देखिए कैसे बेल लगा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए एक बोर्ड लगा हुआ है पीछे की ओर। तो इसके अंदर देखिए इसका जो बेल का वायरिंग होता हुआ जो इस बोर्ड के ऊपर की साइड में बेल लगा हुआ है तो वहाँ पर इसका कनेक्शन है। तो इस कनेक्शन के अंदर हम जो नया बेल है उसका जो वायरिंग है इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो इस प्रकार से देखिए हमने इसका बेल का पाइपिंग किया हुआ है। और यहाँ पर देखेंगे तो देखिए हमने जो एमसीबी बॉक्स का सेटअप भी कुछ अलग किया है। तो यहाँ देखिए पुराने मकान के अंदर एमसीबी बॉक्स लगा हुआ था। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी टाइम से पानी आ रहा था। पानी की वजह से देखिए जो एमसीबी बॉक्स की जो हालत है वो काफ़ी ख़राब हो गई है और एमसीबी बॉक्स सारा सड़ गया है और करंट आने की भी संभावना हो रही थी। तो इसके लिए देखिए हमने यहाँ पर देखिए पाइपिंग कर कर इस एमसीबी बॉक्स को दूसरी दीवार पे शिफ्ट किया है। तो देखिए दूसरी दीवार पे एमसीबी बॉक्स को शिफ्ट करने के लिए देखिए हमने इस प्रकार से पाइपिंग करके इसको दूसरी दीवार पे लिया है। और ऊपर से देखिए जो हमने नया फैन बॉक्स लगाया है उसका पाइपिंग यहाँ पर आ रहा है और दो पाइपिंग हमने नीचे की ओर लिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए हमारा एमसीबी बॉक्स लगने वाला है।
और इस एमसीबी बॉक्स से देखिए दो पाइप हमने नीचे की तरफ ड्रॉप किए हैं। और जो देखिए पुराना जो मीटर है वो भी यहीं पर लगा हुआ था एमसीबी बॉक्स के पास में, तो इसे भी हम बाहर की तरफ शिफ्ट करने वाले हैं, ठीक है ना। तो देखिए जो जो दो पाइपिंग आ रहे हैं नीचे से, सॉरी एमसी बॉक्स के वहाँ से, तो ये पाइपिंग देखिए यहाँ से सीढ़ियों से नीचे होता हुआ एक पाइप बाहर की ओर जा रहा है। तो मैंने शुरुआत में जो आपको पाइप बताया था कि अंदर की ओर से जो बाहर आ रहा है वो हमारा मेन मीटर का पाइप रहेगा। इसके बाद में जो एक पाइप है वो दोस्तों सीढ़ियों के नीचे यहाँ ड्रॉप हो रहा है और यहाँ पर देखिए छः मॉडल का बॉक्स लगाया हुआ है। तो ये बॉक्स हम इन्वर्टर के लिए रखने वाले हैं, सीढ़ियों के नीचे ही हम इन्वर्टर को सेटअप करने वाले हैं। तो इस प्रकार से आपको पाइपिंग करना है सारा। तो देखिए अभी हमारा काम है वो कम्प्लीटली फाइनल हो गया है, बॉक्स और पाइपिंग का काम कंप्लीट है। तो इस प्रकार से देखिए हमने बेल का point भी लगा लिया है और जो बारह मॉडल बॉक्स है उसे भी हमने फिक्स कर दिया है। तो यहाँ पर देखिए बेल के लिए भी हमने जो पाइप है वो सेट कर दिया है और एमसीबी बॉक्स को भी कम्प्लीटली फिक्स कर दिया है। तो इस प्रकार से आपको पाइपिंग करना है सभी, अगर कोई gate light है या Bell point है उन सभी का आपको इसी प्रकार से पाइपिंग करना है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।